हाय, सो ये है हमारा optics का lecture number four out of four and आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो पार्ट्स, जिसमें से पहला पहला पार्ट है optical instruments जो कि इम्पोर्टेंट है, उसके बाद आ जाता है Aberrations. Aberration स्टूडेंट्स को पता नहीं रहता है क्या है कैसा है, तो इस पे जस्ट मैं एक इंसाइट डालूंगा एंड फिर हम optical instruments के ऊपर ही भर भर के सम्स करेंगे, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट्स के सम थोड़े से यहाँ पर अच्छे क्वालिटी के हो जाते हैं। चलिए करते हैं आज के इस कॉन्सेप्ट को स्टार्ट। बात करते हैं Aberrations के बारे में। सो Aberrations का मतलब होता है डिफेक्ट। ओके, Aberrations का क्या मतलब होता है? Aberrations का मतलब होता है डिफेक्ट। ये एक्चुअली पार्ट हो जाता है आपके ग्रेजुएशन का, बट टेक्स्ट बुक में जस्ट एक हाईलाइट दिया है, एक हिंट दिया है। अगर आप रीड करोगे फोकस एरिया करके कुछ कहा गया है, ऐसे करते करते कुछ दो तीन शब्द ऐसे कहे गए हैं जिसके बारे में कुछ भी डेप्थ नहीं दिया गया है। हाँ, सो डेप्थ उनका पॉसिबल भी नहीं हो सकता, बट थोड़ा बहुत आपको इंट्रोडक्शन दिया है, तो आइए समझने का प्रयास करते हैं। आम जिंदगी में हम क्या बोलते हैं कि हमारे पास एक लेंस पड़ा है, बढ़िया तरीके से यहाँ पे रेस जाती हैं, किसी एक पॉइंट पे कन्वर्ज होती हैं, उस पॉइंट को हम कहते हैं फोकस। और बढ़िया तरीके से इसी आधार पे हमने पूरा क्लास टेंथ और क्लास 11th का optics किया है। सच में देखें तो रियलिटी में होता है क्रोमेटिक Aberrations. क्रोमेटिक Aberrations का मतलब हो जाता है वाइट कलर का अगर मैं बात करूं तो वाइट कलर खुद बना हुआ है सात रंगों से। सात रंगों की अगर मैं बात करूं, सातों रंगों का वेवलेंथ अलग है, सबका वेवलेंथ यहाँ पे अलग है। अगर वेवलेंथ अलग है तो basically refractive index is inversely proportional to wavelength. और क्योंकि बाहर होता है एयर मीडियम, अंदर होता है ग्लास का मीडियम, सो लाइट ट्रेवल करती है रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम, सो होती है बेंड। अब बेंड तो हो जाती है, बट बात वही है, वेवलेंथ यहाँ पे अलग है। सो रेड कलर की बात करूं, रेड कलर का वेवलेंथ ज़्यादा है, सो रेड कलर को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम लगेगा। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब होता है भारीपन, भारीपन का मतलब होता है optical density. So red colour को लगेगा कि मीडियम तो हल्का है, रेड कलर को क्या लगेगा, मीडियम तो हल्का है, तो वो कम बेंड होगा। ओके, तो रेड रेज जितनी भी वाइट लाइट से रेड रेज जाएंगी वो आगे जा करके मिलेंगी। बात करें वॉयलेट कलर के बारे में, सो वॉयलेट कलर का वेवलेंथ होता है नियरली 3500 एंगस्ट्रॉम और रेड कलर का हम कंसीडर करते हैं नियरली 7000 एंगस्ट्रॉम। रेड कलर का वेवलेंथ बहुत, वॉयलेट कलर का वेवलेंथ बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि वेवलेंथ कम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा महसूस होगा। वॉयलेट कलर कहेगा कि अरे बाबा कितना भारी मीडियम है, जल्दी बेंड हो जाएगा। पूरा देख रहे हो एंगल कितना है बेंड होने का। रेड कलर का ये इतना एंगल है, वॉयलेट कलर का इतना बड़ा एंगल है, सो वॉयलेट कलर आपका यहाँ मिलेगा। सो रियलिटी में एक फोकस नहीं होते हैं, रियलिटी में बहुत सारे फोकस होते हैं। उतने सारे फोकस तो हम कंसीडर भी नहीं कर सकते, इस वजह से हमने सिर्फ एक्सट्रीम कलर्स का फोकस यहाँ पे कंसीडर किया है। इस डिफेक्ट को हम कहते हैं, डिफेक्ट का मतलब रियलिटी, एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी का जो गैप है इसको हम कहते हैं क्रोमेटिक Aberration. क्रोमेटिक Aberration का डेरिवेशन है जो कि डेरिवेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है। इसका कोई फॉर्मूला है तो सही, बट इस फॉर्मूला के ऊपर आप किसी भी पब्लिकेशन में देखोगे आपको सम्स नज़र नहीं आएंगे। ओके, तो उस वजह से यहाँ पर हम क्योंकि लास्ट मोमेंट का हम प्रिपरेशन करें तो मैं आपको मतलब समझा देता हूँ। सो क्रोमेटिक Aberration में हम क्या करते हैं, सो Aberration तो सात कलर्स का होगा, डिफेक्ट तो सात कलर का होगा, फोकस तो मुझे सात मिलेंगे यहाँ पर, हर कलर अलग अलग जगह पे जाके रुकेगा, हर एक का तो हम नहीं पढ़ सकते हैं, तो हम कंसीडर करते हैं यहाँ पे मीन कलर। और लेक्चर नंबर थ्री में हमने डिस्कस किया था मीन कलर हो जाता है हमारा येलो। क्या हो जाता है? मीन कलर हमारा हो जाता है येलो। सो यहाँ पे दो फोकल लेंथ आपको नजर आ रही है फॉर्मूला में, ये है focal length of second lens, ये है focal length of first lens. जैसे कि लेंस मेकर्स फॉर्मूला के समय मैंने आपको बताया था हर लेंस हमारा दो मटेरियल्स का बना हुआ होता है। कॉन्वेक्स लेंस को भी हम बाय कॉन्वेक्स लेंस कहते हैं कई बार, क्योंकि उसके भी हम कंसीडर करते हैं दो हिस्से हैं। कॉन्केव लेंस को भी हम कभी-कभी बाय कॉन्केव लेंस कहते हैं क्योंकि उसके भी यहाँ पे दो हिस्से हैं। तो इवेंचुअली हम क्या कंसीडर करते हैं, एक लेंस के हिस्से को हम कहते हैं वन, दूसरे लेंस के हिस्से को हम कहते हैं यहाँ पे टू। सो बेसिकली यहाँ पर वन और टू इसी लेंस के पहले और दूसरे हिस्से का फोकल लेंथ है। ओमेगा टू ओमेगा वन क्या है? ओमेगा का मतलब होता है डिस्पर्सिव पावर। लेक्चर नंबर थ्री में देखा था डिस्पर्सिव पावर मतलब वही पहले वाले भाग का आपका डिस्पर्सिव पावर, दूसरे वाले भाग का आपका डिस्पर्सिव पावर। तो ये जो रिजल्ट आपके सामने लिखी गई है आपको हजम नहीं होगी क्योंकि वो बहुत बड़े डेरिवेशन के बाद आई है बाद आई है बट आपको बता दूं उसका सारांश क्या है, इसका रिजल्ट क्या है, क्या ये साबित करना चाहती है। सो, यहाँ पर जो अपने को फोकल लेंस का रेशियो मिला है दो लेंस का, दो लेंस का मतलब वही चाहे सेम मटेरियल हो या कैसा भी हो, चाहे बाय कॉन्वेक्स हो प्लेनो कॉन्वेक्स हो, जो भी होने दो, दो मटेरियल का जो अपने को फोकल लेंथ का रिजल्ट मिला है ये मिला है minus omega two by omega one के बराबर। ओमेगा का मतलब होता है डिस्पर्सिव पावर। ओमेगा का मतलब क्या होता है? डिस्पर्सिव पावर। और लास्ट वीडियो में हमने डिस्पर्सिव पावर के बारे में कहीं चर्चा की थी। सो डिस्पर्सिव पावर यूजुअली क्या होता है? यूजुअली क्या, डिस्पर्सिव पावर हमेशा पॉजिटिव होता है। ओके, डिस्पर्सिव पावर हमेशा क्या होता है? डिस्पर्सिव पावर हमेशा पॉजिटिव होता है। डिस्पर्सिव पावर्स कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकते हैं। अगर ऐसा है कि ये दोनों चीज़ें हमेशा पॉजिटिव है, फिर क्या करना पड़ेगा? फिर नेगेटिव साइन हमको वहाँ देनी पड़ेगी, क्योंकि मैथ्स में आप कर सकते हो दोनों साइड मल्टीप्लाई किया जा सकता है माइनस वन से, तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन आपकी वहाँ चली जाएगी, नेगेटिव साइन वहाँ चली जाएगी तो इवेंचुअली क्या हो जाएगा, इवेंचुअली इसका मतलब हो जाएगा दो फोकल लेंथ में से कोई एक फोकल लेंथ मुझे नेगेटिव लेना पड़ेगा। दो फोकल लेंथ में से एक फोकल लेंथ मुझे नेगेटिव लेना पड़ेगा। इसका दूसरे भाषा में मतलब हो जाता है एक लेंस आपका कॉन्वेक्स होना चाहिए, दूसरा लेंस आपका कॉन्केव होना चाहिए, तभी ही आपको ऐसी कंडीशन मिल सकती है।
एग्जाम्पल तौर पे बात करूँ कॉन्वेक्स लेंस की, तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होता है। सारे कॉन्वेक्स लेंस के फोकल लेंथ क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। अगर दोनों कॉन्वेक्स लोगे तो दोनों पॉजिटिव मिलेगा, ये तो हमेशा पॉजिटिव है, तो सारी चीज़ें पॉजिटिव है, तो फॉर्मूला तो ये पैदा हो ही नहीं सकती है। अगर दोनों लेंस कॉन्वेक्स ले लूँ, यहाँ वाला हिस्सा टुकड़ा भी कॉन्वेक्स ले लूँ, लेफ्ट वाला हिस्सा भी कॉन्वेक्स ले लूँ, राइट वाला हिस्सा भी कॉन्वेक्स ले लूँ, कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ फिर नेगेटिव होता है। सो बेसिकली फिर वहाँ पर अगेन प्रॉब्लम हो जाएगा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएंगे। इसका सॉल्यूशन होता है एक साइड कॉन्वेक्स होना चाहिए, एक साइड कॉन्केव होना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हो तब आपका क्रोमेटिक Aberration यहाँ पे कम होता है। क्या होता है? क्रोमेटिक Aberration यहाँ पे कम होता है। अब ये जो भी मैंने बताया काफ़ी लोग सह नहीं पाएंगे, डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे, मैं हंड्रेड परसेंट समझ सकता हूँ क्योंकि ये सब चीज़ें डेरिवेशन के बाद समझती हैं। बट MHTCET के लिए आपको कुछ चीज़ तो पता चल गई। तो उपाय क्या है? उपाय ये है एक साइड कॉन्वेक्स यूज़ करने का, एक साइड कॉन्केव यूज़ करने का। This is the solution. बात करते हैं स्फेरिकल Aberration के बारे में। स्फेरिकल Aberration क्या कहता है? स्फेरिकल Aberration की कोई फॉर्मूला नहीं है फॉर्चुनेटली। स्फेरिकल Aberration कहता है जब भी हम रेज बनाते हैं तो हम सारी रेज को ना बीच में मीट कराते हैं। ओके, सारी रेज जो दूर हैं उनको भी यहीं मीट कराते हैं, जो पास हैं उनको भी वहीं लेकर जाते हैं, यहीं यहीं पे एक ही पॉइंट पे, जो और पास हैं उनको भी एक ही जगह लेके आते हैं। हर एक रे को हम वही जगह घूम फिर के लेके जाते हैं, ऐसा नहीं हो सकता है भाई। यहाँ वाली रे आपकी यहाँ पर पहुँच सकती है, समझ में आता है अपने को, बट यहाँ वाली कैसे? अभी यहाँ से कोई रे बना रहा हूँ तो ये बेंड होगी तो उधर कहाँ पे जाके पहुँचेगी? तो ये वाली रे तो ऑब्वियस सी बात है कहीं यहाँ मिलेगी, है ना। सो रियलिटी में क्या बनाते हैं? रियलिटी में तो हम सब ऐसा डायग्राम बना देते हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इसको हम कहते हैं स्फेरिकल Aberration, क्योंकि कहीं ना कहीं, अ, ये स्फीयर के कर्व्ड हिस्से की वजह से हो रहा है। तो इस कॉन्सेप्ट का नाम है, इस एरर का नाम हो जाता है यहाँ पे स्फेरिकल Aberration. ठीक है, आते हैं optical instruments के ऊपर, क्योंकि सम्स तो यहीं से आ सकते हैं। Aberration के ऊपर मुझे एक ही क्वेश्चन यहाँ पे मिला है, अ, वो भी मैं आपको बता देता हूँ क्या है क्वेश्चन। चलिए, An achromatic combination of lenses is to be made up using a convex and concave lens. चलो किसी ने तो बात मानी, कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव लेंस का इस्तेमाल करके यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन बनाया है जिसको कहा गया है अक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन। क्रोमेटिक का मतलब होता है, क्रोमेटिक Aberration का मतलब होता है एरर होगा ही होगा क्रोमा की वजह से। अक्रोमेटिक का मतलब इस बार एरर नहीं होगा, और वही मैंने आपको बताया कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव का जब हम इस्तेमाल करेंगे एरर नहीं होगा। The two lens should have, दोनों लेंस को क्या होना चाहिए? तो फॉर्मूला क्या थी? फॉर्मूला अभी अभी हमने यहाँ पर देखी, F two Y okay is equals to D, हमने देखा यहाँ पे एफ टू वाई, येलो तो जस्ट एक रेफरेंस कलर है, upon F F one Y is equals to D हमने देखा माइनस में omega two dispersive power of second prism upon में ओमेगा वन।
अगर यहाँ पे बात करूँ पावर की, आंसर में अगर आप देखो पावर पावर का चर्चा हो रहा है, सो पावर का फॉर्मूला होता है power is equals to one upon focal length. Okay, so basically अगर power one upon focal length है तो मैं क्या कह सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ P one is equals to one upon F one, P two is equals to one upon F two. तो यहाँ पे F two by F one है तो इसके यहाँ पर लिख दो P one by P two. Okay, and eventually क्या कर दो, दोनों को इक्वेट कर दो, क्या मिलेगा यहाँ से मिलेगा P one by P two, यहाँ पे मैग्नीट्यूड ले लो सो बचेगा omega two by omega one. क्या मिलेगा, दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करो, P one omega one is equal to P two omega two. जिनको ये सब नहीं समझा, क्योंकि मुझे पता है optics ना कितना भी अच्छा कराओ वो पूरा डिटेल डेप्थ ज़रूरी उसका होता ही है, और समय लास्ट मोमेंट का है तो उतना जा नहीं सकते। जिनको ये कॉन्सेप्ट नहीं समझा उनको ट्रांसफार्मर बता दूं। बोलो लिखते थे कि आप लोग for an ideal transformer, for an ideal transformer output power is equal to the input power, बोलो याद है क्या? Come on, P input is equal to the P output, है ना। फिर आप लिखते थे E P I P is equal to the I E S I S, right. तो सेम लॉजिक आप लोग ये भी याद कर सकते हो फॉर अ क्रोमेटिक कॉम्बिनेशन, यानी कि एररलेस कॉम्बिनेशन। ओके, चलिए, so option number D was the correct option. Finally start करते हैं यहाँ पे कॉन्सेप्ट ऑफ optical instruments, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा वेटेज इसको दिया जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन इंस्ट्रूमेंट्स <coughs> यहाँ पर हैं। सिंपल माइक्रोस्कोप है आपके पास, कंपाउंड माइक्रोस्कोप है आपके पास, टेलीस्कोप है आपके पास। ओके, अगेन डेरिवेशंस इनके बहुत ज़्यादा तगड़े हैं, बट formulas के टर्म्स में बात करूं तो बहुत ज़्यादा बाइफर्केट होकर बहुत छोटा लॉजिक यहाँ पर आके बचता है। सिंपल माइक्रोस्कोप की बात करें तो सिंपल माइक्रोस्कोप के अंदर एक ही लेंस होता है, जस्ट एक सिंगल लेंस का यहाँ पे इस्तेमाल होता है सिंगल माइक्रोस्कोप में। सिंपल माइक्रोस्कोप में सिंपल माइक्रोस्कोप अगर आप बायोलॉजी में देखोगे तो बायोलॉजी में अगर आपको जस्ट कोई छोटा मोटा ऑब्जेक्ट देखना है, छोटा मोटा ऑब्जेक्ट, तब आप सिंपल माइक्रोस्कोप से देखते हो। या तो बेस्ट एग्जांपल होता है वॉच बनाने वाले यूज़ करते हैं सिंपल माइक्रोस्कोप का। कई किताबों में मैग्नीफाइंग ग्लास को भी सिंपल माइक्रोस्कोप के बराबर यहाँ पे माना जाता है। ओके, सो मैग्नीफाइंग ग्लास को भी सिंपल माइक्रोस्कोप के बराबर माना जाता है। तो इसकी दो formulas हैं। जब भी सिंपल माइक्रोस्कोप का शब्द आपको सुनाई दे तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट हम कई बार सुनते हैं जिसको हम कहते हैं डीडीवी। डीडीवी का बेसिक भाषा में मतलब हो जाता है डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, जो कि इंसानों के लिए होता है 25 सेंटीमीटर का, है ना। तो काफ़ी डेरिवेशंस आपकी डीडीवी के हिसाब से की गई हैं। डीडीवी का मतलब होता है डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, यानी आप रियलिटी में चंपक चाचा जैसे नहीं पढ़ सकते हो, ऐसा आपको 25 सेंटीमीटर का दूरी रखना है तभी जाके आप ऑब्जेक्ट्स को अच्छे से यहाँ पर देख पाओगे। सो यहाँ पर जो भी ये डीडी आपको शब्द नजर आ रहे हैं सारे हैं डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, ठीक है।
मैग्निफिकेशन आपको दो तरीकों का मिल सकता है, minimum magnification, maximum magnification. Maximum magnification की फॉर्मूला है one plus D by F के बराबर। एफ है फोकल लेंथ आपके ग्लास का, डी है distance of distinct vision, one है आपका एक नंबर। और मैक्सिमम मैग्निफिकेशन कब मिलता है? जब आपका ऑब्जेक्ट प्लेस्ड हो at D D V. Okay, object कहाँ पे प्लेस्ड हो? जब आपका ऑब्जेक्ट प्लेस्ड हो एट डी डी वी, तब जाके आपको मिलता है यहाँ पर मैक्सिमम मैग्निफिकेशन। मिनिमम मैग्निफिकेशन कब मिलता है? मिनिमम मैग्निफिकेशन आपको मिलता है जब आपका ऑब्जेक्ट प्लेस्ड हो एट इन्फिनिटी। ओके, इमेज जब आपकी इन्फिनिटी पे हो, मतलब इन्फिनिटी से या कोई इमेज आपको दिख रही है, उसको आप ऐसा जूम लेके कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है मैग्निफिकेशन नहीं होता है। सोच के देखो ना, मैग्नीफाइंग ग्लास मेरे हाथ में है, नज़दीक का ऑब्जेक्ट बड़ा दिखेगा, चांद तारा दिखेगा क्या? कुछ भी उसमें नहीं दिखेगा, राइट। सो बेसिकली जो चीज़ें बहुत दूर हैं उनको तो मिनिमम मैग्निफिकेशन हो जाता है, तो उसकी फॉर्मूला है डी बाई एफ के बराबर। और यहाँ पर जो डेरिवेशन जब आप करते हैं तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ही फोकल लेंथ के बराबर होता है, तो उसको आप ऐसा भी यहाँ पे लिख सकते हो। ओके, चलिए, सो ये दो formulas हो जाती हैं सिंपल माइक्रोस्कोप की। बात करते हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप की। कंपाउंड माइक्रोस्कोप की बात करें, सबसे पहले पहले यहाँ पर इस्तेमाल होते हैं दो लेंस। क्या होता है यहाँ पर? सबसे पहले पहले इस्तेमाल होते हैं यहाँ पे दो लेंस। पहला लेंस हो जाता है हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस। ओके, क्या हो जाता है? ऑब्जेक्टिव लेंस। ऑब्जेक्टिव लेंस मतलब वो लेंस हो जाता है जो ऑब्जेक्ट के नज़दीक पड़ा हो। ओके, जो कहाँ पड़ा हो? जो ऑब्जेक्ट के नज़दीक पड़ा हो, उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं objective lens. Objective lens basically क्या करता है हमारा, ऑब्जेक्ट के नज़दीक पड़ा होता है, वहाँ से डेटा लेता है। ऑब्वियसली फिजिक्स के टर्म्स में डेटा कह रहा हूँ, बट वो ऑब्जेक्ट की लाइट लेता है, ऑब्जेक्ट को अच्छे से पहचानता है। ओके, पहचानता है मतलब वही ऑब्जेक्ट की लाइट को अपने अंदर जाने देता है। दूसरा लेंस यहाँ पर हो जाता है आई लेंस, या जिसको कहते हैं हम आई पीस। आई पीस क्या करता है? हमको जोर से वो जूम करके दिखाता है। ओके, सो जहाँ से हम देखते हैं, जैसे आपने कॉलेजेस में माइक्रोस्कोप देखा होगा, तो माइक्रोस्कोप कैसा दिखता है? माइक्रोस्कोप अपने को कुछ ऐसा दिखता है, राइट, है ना। ऑब्वियसली बहुत गंदा डायग्राम बनेगा माइक्रोस्कोप का, क्योंकि काफ़ी साल हो गए माइक्रोस्कोप देखे, बट अगर आप नीचे देखोगे तो ऑब्जेक्ट कुछ पड़ा रहता है। तो यहाँ पर आपने ऑब्जेक्ट रखा है, पौधा वौधा रखा है, या जो भी बायोलॉजी में आपको रखना है वो आपने रखा है। यहाँ पर जो लेंस होगा वो लेंस होता है ऑब्जेक्टिव लेंस, यहाँ पर जो लेंस होता है वो हो जाता है हमारा आई लेंस या फिर आई पीस उसको कहते हैं। सो यहाँ पर जो मैग्निफिकेशन है वो मैग्निफिकेशन मल्टीप्लिकेशन होता है आपके ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाइड बाय आपके आई लेंस का मैग्निफिकेशन। ठीक है, बात करें आई पीस का मैग्निफिकेशन, तो पिछले वाले केस में तो एक ही लेंस था हमारे पास, मैग्नीफाइंग ग्लास एक ही ग्लास है, उसी में से मैं ऐसा ऐसा करके देख रहा हूँ। तो बेसिकली जो आपका मैग्निफिकेशन ऑफ आई पीस होता है वो वही पुरानी वाली फॉर्मूला आपकी यहाँ से हो जाती है। ओके, तो ये वाली फॉर्मूला में तो कुछ भी नहीं है, जस्ट वही पुरानी फॉर्मूला आपकी हो जाती है। बट बात करें magnification of the objective lens की, तो ये फॉर्मूला आपकी दसवीं कक्षा की हो जाती है। जब आप दसवीं कक्षा में थे या दसवीं कक्षा छोड़ दो, लेक्चर नंबर टू optics का, मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला किया था, इसके ऊपर कई सारे सम्स भी किए थे, m is equals to the V by U के बराबर। ओके, यू ज़ीरो है आपका ऑब्जेक्ट से जितना डिस्टेंस है लेंस का, ओके, ऑब्जेक्टिव लेंस से जितना ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, यू ई है आई लेंस से जितना आपके इमेज का यहाँ पे डिस्टेंस है। सो यू ई बेसिकली वो हो जाता है यहाँ पे। बात करें टेलीस्कोप के बारे में, टेलीस्कोप में क्या होता है, टेलीस्कोप में भी यहाँ पे दो लेंस इस्तेमाल होते हैं, एक हो जाता है आपका वापस से ऑब्जेक्टिव लेंस, एक हो जाता है आपका यहाँ पे आई लेंस। बट यहाँ पर खेल कैसा होता है, यहाँ पर आपका टेलीस्कोप बहुत बड़ा होता है। टेलीस्कोप क्या होता है, टेलीस्कोप आपका यूजुअली ऐसा बड़ा होता है। सो दोनों लेंसेज आपके सिचुएटेड होते हैं एंड्स पे। ओके, दोनों लेंसेज कहाँ सिचुएटेड होते हैं, दोनों लेंस सिचुएटेड होते हैं एंड्स पे। और जब आप टेक्स्ट बुक में रे डायग्राम देखोगे तो आपको नज़र आएगा कि यहाँ से जो इमेज बनती है, ओके, यहाँ से जो इमेज बनती है बेसिकली जो भी इस जहाँ से भी इन्फिनिटी से रेज वेज आई, यहाँ से जो इमेज बनेगी वो इमेज ही एक्ट करती है as a object for this lens. Okay, वो इमेज ही कैसे एक्ट करती है, इमेज ही एक्ट करती है as an object for this lens. तो बेसिकली अगर यहाँ से मैं आई लेंस का फोकल लेंथ देखूँ और यहाँ से अगर मैं ऑब्जेक्टिव लेंस का फोकल लेंथ देखूँ तो इवेंचुअली मुझे मिल जाता है complete length of the telescope. So ये एल इज इक्वल्स टू हो जाता है F zero upon F E, and यहाँ पर मैग्निफिकेशन हो जाता है इन दोनों का यहाँ पे ratio. Okay, so that was all for the theory part. मुझे पता है थ्योरी पार्ट जितने भी व्यूअर्स यहाँ पे देख रहे हैं, अगर optics ज़िंदगी में नहीं किया है सो 20, 25, 30, 35 परसेंटेज तक ही अब तक समझा होगा, बट ठीक है इतना ही करो। आप डेरिवेशन करने जाओगे समय ख़त्म हो जाएगा, डेरिवेशन आने वाली भी नहीं है। बस विश्वास रख दो, चाहिए एक बार टेक्स्ट बुक रीड कर दो, बस इतना ही करो। सम्स तो आपके इसी, इसी नॉलेज के बेसिस पे हो जाएंगे, सम्स के लिए कुछ भी एक्स्ट्रा नॉलेज यहाँ पर ज़्यादातर नहीं लगेगा। ओके, और इसमें से सबसे फेवरेट में फेवरेट सम मेरा ये वाला क्वेश्चन है, तो ये भी क्वेश्चन हम बढ़िया तरीके से करेंगे। चलिए करते हैं यहाँ पे न्यूमेरिकल सॉल्विंग का पार्ट शुरू। सो सम्स शुरू करने से पहले आपको मैं बता दूं, पावर की एक्चुअल में देखा जाए दो फॉर्मूला है। सो पावर की पहली फॉर्मूला हो जाती है power is equals to one upon F, जो हम सब लोग मानते हैं, बट यहाँ पर हो जाता है एक मिस्टेक। मिस्टेक बेसिकली ये हो जाता है, हमें क्या लगता है, हमें लगता है पावर हम आ, सब सही चल रहा है, ओके, हमें लगता है सब सही चल रहा है, बट यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाता है यूनिट्स में। हम ये चैप्टर में कहीं पर भी किसी भी चीज़ को मीटर से इंडिकेट या मीटर से डिनोट नहीं करते हैं। अगर आपने नोटिस किया हो तो आप समझ सकते हो, हम कहीं पर भी मीटर का चर्चा यहाँ पे नहीं करते हैं एंड यहाँ पर यही प्रॉब्लम आ जाता है। अगर आप सेंटीमीटर में, क्योंकि पावर का यूनिट है डायोप्टर, ओके, जिसको हम इंडिकेट करते हैं डी से, बट वो तो ऐसा यूनिट के तरफ चला जाता है, आप सी जी एस सेंटीमीटर से उसको नहीं संबोधित कर सकते हो। तो अगर आपको फोकल लेंथ को सेंटीमीटर में ही डालना है तो फिर आप फॉर्मूला यूज़ करोगे कुछ ऐसा वाला। तो सेंटीमीटर में डेटा डालना है ये यूज़ करो, मीटर में डेटा डालना है यहाँ पे ये यूज़ करो। चलिए करते हैं सम्स को स्टार्ट।
The radius of curvature of a convex surface of a thin plano convex lens. अच्छा, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस क्या है? प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है यहाँ पे जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है? रेडियस ऑफ कर्वेचर है यहाँ पे 12 सेंटीमीटर के बराबर है। एंड क्योंकि प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस कुछ ऐसा बनाते हैं हम यूजुअली, तो उसका जो कॉन्वेक्स पार्ट है वो इस तरफ जाएगा, यानी कि जो रेडियस वाला भाग होगा वो राइट हैंड साइड जाएगा, तो रेडियस हो जाएगा यहाँ पे प्लस ट्वेल्व सेंटीमीटर के बराबर। तो आर वन कितना है? आर वन यहाँ पे है plus twelve centimetre. Plane surfaces का रेडियस हम हमेशा कंसीडर करते हैं इन्फिनिटी के बराबर, जैसे हम कहते हैं parallel lines meet at infinity, तो पता है पैरेलल लाइंस में इन्फिनिटी पे काहे का मिलेगी, तो उसी तरीके से प्लेन सरफेसेस का रेडियस हम इन्फिनिटी कंसीडर करते हैं। The refractive index of the material is 1.6, what is the power of the lens. देखो लेक्चर 2 में, लेक्चर 3 में, लेक्चर नंबर 2 में हमने फोकल लेंथ निकालने के बहुत सारे प्रोसेस देखे थे। मिरर के सम्स देखे थे, लेंस के सम्स देखे थे, लेंस मेकर्स इक्वेशन के सम्स देखे थे, स्फेरिकल सरफेस के सम्स देखे थे। तो फोकल लेंथ तक तो प्रोसेस वही है, फोकल लेंथ मिल गया फिर बस पावर निकाल दो और क्या। तो इवेंचुअली यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा, यहाँ पर प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस दिया है तो मुझे लगाना पड़ेगा यहाँ पे लेंस मेकर्स इक्वेशन जो कहता है one by F is equals to the mu minus one times of 1 upon radius of first minus radius of second, 1 upon infinity सीधा हो जाएगा यहाँ से 0 के बराबर। रेडियस 1 यहाँ पे 1.6 माइनस 1 क्या देगा, 1.6 माइनस 1 देगा 0.6। रेडियस ऑफ 1 यहाँ से हो जाएगा 12 सेंटीमीटर के बराबर। पॉइंट निकालूंगा नीचे मिलेगा 10, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ये है 1 upon focal length. So 1 upon focal length है 20 के बराबर। अगर 1 अपॉन फोकल लेंथ 20 के बराबर है सो फोकल लेंथ हो जाएगा यहाँ से 20 के बराबर। अगर 20 सेंटीमीटर मेरा फोकल लेंथ है तो सीधा मैं यहाँ पर पुट कर सकता हूँ power is equal to hundred upon में 20 सेंटीमीटर वाली फॉर्मूला में, वन ज़ा वन, फाइव ज़ा hundred, power is equal to the five dioptre. Option number A becomes the correct option. तो अगर आप ध्यान से देखो फोकल लेंथ आप निकालना सीख गए हो तो पावर निकालना तो बस फिर एक छोटा सा फॉर्मूला इस्तेमाल करना हो जाता है, नथिंग एल्स। Aberration की एक प्रॉपर्टी यहाँ पे हमने डिस्कस कर ली। बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को। Simple microscope has a magnifying power of 4.125। So magnifying power कितना है यहाँ पर 4.125 के बराबर। When the image is formed at distance of distinct vision, okay, what is the focal power of the lens? अच्छा, सो पावर पूछा है, इमेज बनी है डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, जिसका मतलब हो जाता है m is equal to हो जाएगा यहाँ से 1 प्लस डी बाई एफ के बराबर। एम है यहाँ पर खुद 4.125 के बराबर, डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन होता है 25 सेंटीमीटर, नीचे हो जाएगा यहाँ से फोकल लेंथ 4.125 माइनस 1 हो जाएगा 3.125।
डिवाइड में यहाँ से आ जाएगा twenty five is equal to हो जाएगा वन अपॉन एफ के बराबर। पॉइंट निकालूंगा, नीचे से आ जाएंगे यहाँ पे तीन जीरोस, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा twenty five and twenty five twenty sixty two बचेगा, टू ज़ा हो जाएगा फिफ्टी, ट्वेल्व बचेगा, सो वन ट्वेंटी फाइव यानी कि हो जाएगा यहाँ पे फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव। सो इवेंचुअली यहाँ पे वन अपॉन फोकल लेंथ, अरे यही तो पावर होता है, है ना, यही तो पावर होता है। सो पावर इज इक्वल टू क्या मिल गया, मिल गया यहाँ से वन ट्वेंटी फाइव, साथ में मिल गया यहाँ पे मेरे पास into ten raise to minus three का टर्म, यानी कि हो जाएगा यहाँ से ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव के बराबर। बट मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर आप सेंटीमीटर में डेटा डाल रहे हो तो आपको फॉर्मूला यूज़ करनी है P is equals to one by F नहीं यूज़ करनी है, आपको यूज़ करना है हंड्रेड अपॉन में एफ। तो अगर यहाँ पर मैं हंड्रेड वाली फॉर्मूला, क्योंकि ये तो ऑब्वियसली सेंटीमीटर में डाला है, पच्चीस सेंटीमीटर में पुट किया है मैंने, तो यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, आ जाएगा twelve point five. So option number B becomes the correct option. आगे की तरफ डिस्कस करते हैं next question. The length of an astronomical telescope is forty centimetre, the focal length of its lenses will be. Length of the astronomical telescope कितना है, एल इज इक्वल टू दिया है फोर्टी सेंटीमीटर, पूछ रहा है फोकल लेंथ क्या हो सकता है। सबसे पहली पहली बात, दो तरीकों से क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। पहले जो होंगे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो लोग सीधा बोलेंगे sir B C is the correct option, क्योंकि थर्टी फाइव में अगर फाइव ऐड करूंगा तभी तो जाके मुझे चालीस मिलेगा, राइट। तो पहले लोग तो सीधा ऐसे बोलेंगे थर्टी फाइव में चार पाँच ऐड किया चालीस मिल जाएगा, C is the correct option. वो लोग अपने जगह पे सही हैं। दूसरा लॉजिक हो जाता है, चाहे कंपाउंड माइक्रोस्कोप हो चाहे आपका एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप हो, दोनों जगह इस्तेमाल होता है कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होता है, आपका आई पीस भी हमेशा पॉजिटिव होता है, ओके, आपका ऑब्जेक्टिव लेंस भी हमेशा पॉजिटिव होता है, दोनों चीज़ें हमेशा पॉजिटिव होती हैं। सो इवेंचुअली यहाँ पर ऐसे कौन सा सिंबल है, ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें दोनों लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव दिखाया हो। ये दोनों नेगेटिव दिखा रहा है, मतलब कॉन्केव का बात हो रहा है, यहाँ पर कॉन्केव कॉन्वेक्स दोनों है, यहाँ पर कॉन्केव कॉन्वेक्स दोनों है, एक ही ऑप्शन है जिसमें दोनों फोकल लेंथ आपके पॉजिटिव दिखाए गए हैं, कॉन्वेक्स का फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव ही होता है। So option number C becomes the correct option. Pause करके आप लोग खुद ही करते जाइए, हाँ, इतना मेरा अजम्पशन है कि आप लोग खुद ही यहाँ से कर रहे हैं। ओके, चलिए, the focal length of the eyepiece of an astronomical telescope is six centimetre. अच्छा, सो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप का फोकल लेंथ कितना है, astronomical focal focus focal length of eyepiece, अच्छा आई पीस का फोकल लेंथ कितना है, मतलब टेलीस्कोप की बात हो रही है, ठीक है, छः सेंटीमीटर है आपके आई पीस का focal length. What is the distance between the objective and the eyepiece?
अच्छा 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 अच्छा, what is the distance between the objective and the eyepiece. तो मैंने आपको टेलीस्कोप का डायग्राम बना के दिखा दिया था। ये लोग बेसिकली आपसे लेंथ पूछ रहे हैं। क्या पूछ रहे हैं? आपसे लेंथ पूछ रहे हैं। मैंने आपको टेलीस्कोप का डायग्राम बना के दिखा दिया था। टेलीस्कोप्स इवेंचुअली आपके कुछ ऐसे होते हैं। ओके, टेलीस्कोप्स कैसे होते हैं इवेंचुअली अगर आप देखोगे रियलिटी में भी, अगर आपने देखा है, नहीं देखा है तो मैं अभी बता दे रहा हूँ, रियलिटी में देखोगे तभी भी पता चल जाएगा। टेलीस्कोप्स आपके यूजुअली ऐसे कुछ होते हैं। यहाँ पर एक लेंस होता है आई लेंस, वहाँ पर दूसरा लेंस होता है ऑब्जेक्टिव लेंस। तो बेसिकली ये लोग भी क्या पूछ रहे हैं, ऑब्जेक्टिव और इसके बीच का डिस्टेंस, मतलब इवेंचुअली ये लोग पूछ रहे हैं लेंथ कितना है if it produces a magnification of 10 के बराबर। देखो मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है एफ ज़ीरो अपॉन में एफ ई। एफ ज़ीरो का फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है टेन इंटू सिक्स के बराबर। टेन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा सिक्सटी के बराबर। सिक्सटी सेंटीमीटर यहाँ पर हो जाएगा आपका focal length of this. Sixty centimetre इसका है, छः सेंटीमीटर उसका है, सिक्सटी प्लस छः कितना मिल जाएगा, मिल जाएगा यहाँ पे सिक्सटी सिक्स के बराबर। Option number D becomes the correct option. Okay, देखो बढ़िया इजी क्वेश्चन है, मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि यही क्वेश्चंस आए तो मज़ा आ जाएगा। ओके, चलिए करते हैं एक लास्ट क्वेश्चन, फिर आएँगे मेरे फेवरेट क्वेश्चन पे। ये मेरा बढ़िया सा मुझे बहुत अच्छा लगता है क्वेश्चन। चलिए उसके पहले दूसरा क्वेश्चन यहाँ से हम सॉर्ट कर देते हैं तो थोड़ा सा बेहतर होगा। A compound microscope produces a magnification of 24। अच्छा, तो सम ये पूरा कंपाउंड माइक्रोस्कोप का है। सो कंपाउंड माइक्रोस्कोप में वापस से दो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं, एक होता है ऑब्जेक्टिव का मैग्नीफिकेशन, दूसरा हो जाता है यहाँ से आई पीस का magnification. So M is equals to the M zero into M E के बराबर। The focal length of the eye piece is 5 centimetre. अच्छा, आई पीस का फोकल लेंथ कितना है, आई पीस का फोकल लेंथ दिया है यहाँ पे 5 centimetre. The final image is formed at distance of distinct vision. अच्छा अच्छा अच्छा, इमेज कहाँ बना है, डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन पे बना है। What is the magnification produced by objective, तो एम ज़ीरो यहाँ से अपने से पूछा है। So M zero is equal to हो जाएगा यहाँ पे एम अपॉन में हो जाएगा यहाँ से एम टाइम्स ऑफ ई के बराबर। अगर आपकी इमेज बनी है डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन पे, तो आईपीस के लिए कौन सी फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं? आईपीस के लिए हम सीधा डी डी बी वाली फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जो फॉर्मूला कहती है one plus D by F के बराबर। क्या कहती है? सीधा कहती है one plus D by F के बराबर। तो वही फॉर्मूला का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। सो क्या मिलेगा यहाँ पर? मिल जाएगा one plus D by F के बराबर। ओके, ऊपर मैग्नीफिकेशन कितना है? ऊपर मैग्नीफिकेशन आपका है 24 के बराबर। सो ये है 24 के बराबर। बस मुझे नहीं लगता है सॉल्व करने का ज़रूरत है। ऊपर 24, नीचे 1 plus distance of distinct vision होता है 25 पे, फोकल लेंथ दिया गया है 5 के बराबर, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव प्लस वन सिक्स, सिक्स फोर ज़ा twenty four. Option number D becomes the correct option. कितना स्मूथ क्वेश्चन था, राइट, है ना, झकास क्वेश्चन एकदम प्रॉपर सीईटी के हिसाब से। ओके, चलिए फाइनली डिस्कस करते हैं लास्ट क्वेश्चन। मैं सब लोगों को कहूँगा पॉज कर लो, पॉज करने के बाद आराम से विस्तार में इसका जवाब दो, ठीक है। हो सके तो कमेंट में पहले बता दो, नहीं तो फिर आप लोग बदल जाते हो। ए बोलने वाले होते हो, ए बोल दिया होता है, फिर आंसर सुन के बी बोल देते हो। सो इससे अच्छा पहले ही आप अपना आंसर यहाँ पे टिक कर दो। An object is seen first in red light. Okay भाई, पहले कहाँ पे देखा है? पहले रेड लाइट में देखा है, फिर ब्लू लाइट में देखा है। अच्छा, सो पहले रेड कलर लाइट में फर्स्ट देखा है यहाँ पर, ब्लू लाइट में यहाँ पे सेकंड देखा है। सो पहले फर्स्ट लाइट में, फिर ब्लू लाइट में, through a simple microscope. Okay, simple microscope ठीक है, बट कुछ बोला नहीं है ऑब्जेक्ट किधर है, डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन पे है, दूर है, कुछ भी नहीं बोला है। तो सिंपल माइक्रोस्कोप की दो फॉर्मूला होती है, एक होती है डी बाई एफ के बराबर, एक होती है यहाँ से one plus D by F के बराबर। दोनों फॉर्मूला सेफर साइड के लिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। What is the effect on its magnifying power? अच्छा, पावर के ऊपर यहाँ पे क्या इफेक्ट होगा अगर ये चेंज हो रहा है कलर रेड कलर से ब्लू कलर पे? सो बेसिकली मुझसे यहाँ पर क्या पूछा है, पावर के ऊपर आपका क्या असर यहाँ पे होने वाला है। देखो पावर की फॉर्मूला मुझे क्या पता है, पावर की फॉर्मूला मैग्नीफाइंग पावर के बारे में पूछा है, तो बेसिकली मैग्नीफाइंग पावर की मतलब सिंपल माइक्रोस्कोप का मैग्नीफाइंग पावर, ये मैग्नीफिकेशन ही है ना, राइट। एक सेंस में देखा जाए ये मैग्नीफिकेशन ही है। सो मैग्नीफिकेशन चाहे आपका यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ हो, चाहे आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ हो, एम की वैल्यू क्या हो जाती है, एम की वैल्यू हो जाती है inversely proportional to one upon focal length के बराबर, है ना। चाहे आपका यहाँ पर मैग्नीफिकेशन हो, चाहे आपका यहाँ पर मैग्नीफिकेशन हो, फॉर्मूला तो यही रहेगी, इन पर रिलेशन तो यही रहेगा, inversely proportional to one upon focal length के बराबर। कहीं भी फोकल लेंथ के बारे में बात नहीं किया गया है, सो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे फोकल लेंथ का फॉर्मूला निकालना पड़ेगा जो कहता है one upon focal length is equals to the N minus one times of radius of curvatures का distance. But radius of curvatures का यहाँ पे कुछ भी लेना देना नहीं है, सो मैं कह सकता हूँ one by F is equals to the N minus one times some constant K, and finally मैं कह सकता हूँ one by F is proportional to refractive index, है ना। इसको म्यू भी बोलते हैं, एन भी बोलते हैं। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन बाय एन आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऊपर हो जाएगा। And refractive index lecture number one and two, जितना मीडियम भारी उतना वेलोसिटी कम, है ना, जितना वेलोसिटी कम उतना वेवलेंथ भी कम। सो यहाँ पर ये रिलेशन आपका हो जाएगा directly proportional to basically lambda के बराबर। तो अगर यहाँ पे रेड कलर से ब्लू कलर आए हैं, सो वेवलेंथ यहाँ पे एक सेकेंड मिस्टेक हो गया, refractive index is inversely proportional to velocity और velocity is proportional to lambda, so eventually यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉन लैम्डा के बराबर, है ना। देखा था लेक्चर नंबर टू में, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना मीडियम भारी उतनी वेलोसिटी कम।
And v is equals to होता है एन लैम्डा के बराबर। फ्रीक्वेंसी तो हमेशा कांस्टेंट रहती है, तो जो लॉजिक v के ऊपर वो लैम्डा के तरफ। सो रेड कलर से ब्लू कलर आते वक्त वेवलेंथ यहाँ पे घट गया है, क्योंकि वेवलेंथ यहाँ पे घट गया है सो मैग्नीफिकेशन क्या हो जाएगा, मैग्नीफिकेशन इवेंचुअली यहाँ पे बढ़ जाएगा। ओके, सो मैग्नीफिकेशन क्या हो जाएगा यहाँ पे बढ़ जाएगा। So option number A becomes the correct option, magnification यहाँ पे बढ़ जाएगा। सो बढ़िया सा लॉजिकल क्वेश्चन था, राइट, बिना मैथमेटिक्स के हमारा हो गया। एंड आई होप इसी तरीके से आपको आइडिया मिल गया कि questions optical instruments के ऊपर होते कैसे हैं। एंड इसी के साथ साथ हमारा यहाँ पर लेक्चर नंबर, अ, 4 भी हो जाता है यहाँ पर समाप्त इस optics के and MHTCET class 11th के सीरीज़ में।